हलो फ्रेंट्स गुड मॉर्णिंग और वेलकॉम ट्यूटूफ चैनल लेज के सन्निकेतर शिक्टिसेवन बीपीएसी प्रिलिम्स रीग जाम के संबंद में एक इंपोर्टेंट अपडेट आ रही है और अपडेट यह है कि आज दिर रात तक 67 बीपीएसी प्रिलिम्स परिक्षा के रिगार्डिंग इंटिमेशन लेटर ओफिसियल वेब साइट पर अप्लोड कर दिया जाएगा कल जो बीपीएसी के चेर्मेन अतुल परसाद ने न्यू चैनल को इंटरव्यू दिया था उसके बाद लगवक क्लियर हो गया था कि परिक्षा बीस और बाइस को ही आयोग कराने पर आमदा है और आयोग की तरफ से लगवक फुल पुरूफ हो चुका है कि परिक्षा बीस और 22 सितंबर को ही आउजित कराई जाएगी जितने भी कंसर्ण थे उनको अध्यक्ष ने सीरे से खालिश कर दिया यूपीएसी की मुख परिक्षा के बीच में ली जा रही है प्रिक्षा उन्होंने तर्क दिया आप सामत हो उनके तरक से नहीं हो यह अलग बात है लेकिन उ दूसरी बात कि यूपीपीस्यस मेंस और यूजी से नेट के रिगार्डिंग भी जो कंसर्ण थे उससे उन्होंने खालिश कर दिया इसके बाद शातरों के जो चौथा कंसर्ण है पर संटाइल मेथेड उसके बारे में भी कल जो इंटर्व्यूम से लिया गया जितने भी प बनाएं तो रखें यानि कि जो उनसे रिजर्वेशन के बारे में पूछा गया अगर बहुत ज्यादा किसी अंतर आता यानि फर्स शिफ्ट में 60 परशंट बच्चे उपस्तित होते हैं वो इसी इस्तिति यानि जितनी भी परिस्तितियां उपस्तित हो सकती थी उन सारे से और चाहिए जाएं जाएं तो आपको अपने तरफ से बिल्कुल किलियर है कि परिक्षा कायोजन 20 और 22 को कराए जाएगा तो आपको अपने तरफ से भी किलियर हो जाना चाहिए कि जो 26 तारिक को आंदोलन होना है उसका क्या रिजल्ट होगा यह आपको नहीं पता है क्योंकि चीज़े आयों के पास पहले से ही पहुँच चुकी है तो उसका बहुत सकारात्मक रिजल्ट हो इसके बारे में कुछ कहपाना भी बहुत मुस्किल है तीसरी बात आप करेंट अफियर्स हिस्ट्री और साइन्स इन तीन शेक्टर्स पर पूरी फोकस लगा दें अगर आपको परिक्षा क्वालिफाई करनी है क्योंकि परिक्षा प्रसंटेल सिस्टम के बाद पहले के तुलना में और ज्यादा जटिल हो गया है क्योंकि आपको को नहीं पता है एक अच्छी बात है कि अपने इंटर्विव में कल साफ साफ कहा है कि अगर किसी स्टुडेंट को परिशान ही होगी और अट्मिट कार्ट जारी होने के बाद यानि नोटिफिकेशन के बाद वो अपने डेट को चेंज को लेकर उन्होंने एक बात कही हूँ कितनी प्रेटिकल है यह बहुत मुश्किल है क्योंकि अगर ऐसा ओप्सन देते हैं तो बड़े पर मारे पर हो सकता है कि छात्र डेट बदलने के लिए अप्लिकेशन दें तो साइद वो फिजेबल ना हो लेकिन उन्होंने इंटर्विव में एक बात साफ साफ कही है कि वो क भी कहा कि सारे बाहर के स्टुएंट का सेंटर पटना में भी देना पॉसिवल नहीं है लेकिन उन्होंने कहा है कि कोशिस की जाएगी कि सेंटर का डिस्टिब्यूशन जो हो उसमें पैरिटी रखी जाए ऐसा व्यवस्था की जाए कि कि किसी को खास दिक्कत नहों यानि कि स्टेट डिस्टिक रूल बाहर के जो स्टुएंट आ रहे हैं उनको पतना है उसके आसपास गल्स का होम सेंटर इन चीजों पो ध्यान रखेंगे ऐसी बात उन्होंने इंटर्व्यू में कहिए यानि कि जो सबसे अहम मुद्दा अभी तक हमारे पास बचा हुआ है वो एक म परशन का जबाब क्लियर कट नहीं दिया है वह है पर्शंटाइल सिस्टम उमीद है कि जब बीपेसी आजाओ अपनी नोटिफिकेशन जारी करेगी तो उसके रिगार्डिंग में भी किलारिटी वा जाएगी कि किस तरीके से इस पदती को बीपेसी अगामी परिक्षा में लागू करने जा रही है और जब तक नोटिफिकेशन ओफिसियल नहीं आता तब तक हमें भी क्लारिटी नहीं है क्या की रध्यक्ष महदे करने क्या जा रहे हैं क्योंकि 5000 5000 या बहुत सारी बाते बताई हैं उसमें बहुत सारी अंबिग्विटी है छात्रों कितब से हमें संदे है कि स्क्रीन पर जो देख रहे हैं एक किसी स्टुडेंट के द्वारा ही हमें वाट्सप पे भेजा गया है इसमें अपने कंसर्ण पॉइंट वाइज फॉर्म में बताएं हैं तो आप इससे देख सकते हैं कि तीन चार मुद्दें एक तुज़ु फाइफ थाउजिंट के बारे मुंने का था लिजफिसन के बारे में अगर बच्चों अनुपस्टीत हो जाते हैं किसी सिफट में उसके बारे में फिर इन्हों ने कोट के इसका विजिक्र किया है अग बेसिक बाति जहां तक कोट मे नहीं आ जाता है किजे क्लियर नहीं हो जाती कि सेक्षन वाई सेक्षन भी प्यसे क्या करने जा रही है बेसिकली उन्होंने किस टर्मलॉजी के यूज किया है तब तक कुछ भी नहीं काल सकता है तो आप वेट कीजिए नोटिफिकेशन का मैं अभी टिकट चेक कर रहा था पत करें कि 18 के नाइट वाली किसी ट्रेन में अब टिकट बना लें पतना या उसके आसपास किसी डिस्टिक का बच्चे को संख्या बहुत जादा है आपको दिक्कत आने वाली है इसलिए आप फेस्टिबल टाइम भी है उस टाइम आगे टिकट अभी से बना लें तैयारी पू मैं लेट हो क्योंकि आपने देखा त्योंकि योग परीक्षा में बार बार बता रहा हूँ कि जुलाइव के अंतिम की का करेंट अफेर्स पूछा गया यानि 20 से 25 दिन पहले का करेंट अफेर्स पूछा गया है आप से एप जो गुगल प्लेयर पर पर रिश्टर्ड है आप दे सकते हैं एक टेस्ट को आप unlimited बार कर सकते हैं साथे साथ उसकी पीडियाप भी डाउनलोड कर सकते हैं और इसकी जो प्राइस रखी गई है कल तक यानि 25 अगस्त तक मात्र 350 रूप यानि 350 रूप इसकी फी है जो कि एक अफरडबल प्राइस है यानि कि एक टेस्ट का आपको मात्र 65 रूपी से भी कम लग रहा है और इस सारे के सारे फूल लेंथ टेस्ट हैं जिसमें हमने करेंट अफेर्स के संख्या थोड़ा ज्यादा लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई हैं इंग्लिष टेस्ट सीरीज की हिंदी टेस्ट सीरीज की दोनों की आप सेपरेटले जिस टेस्ट को करना चाहते हैं उससे ध्यान रखें बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं कि समय गलती से हिंदी की जगा पर आने बाद